हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS vision academy पर। तो यहाँ पर हम जो है छत्तीसगढ़ होम गार्ड भर्ती परीक्षा 2024 के लिए ये हमारा पांचवा मॉडल पेपर है और अंक गणित का है। इससे पहले भी अंक गणित और रीजनिंग और सामान्य ज्ञान का भी मैं सिलेबस वाइज आपको प्रैक्टिस कराया हूँ, मॉडल पेपर आपको प्रोवाइड कराया हूँ। तो उसके लिए मैं प्लेलिस्ट बनाया हूँ होम होम गार्ड भर्ती परीक्षा 2024, उसमें जा कर के आप सारे वीडियो देख सकते हैं। अगर आपने model paper first, second, third, fourth नहीं देखे तो ज़रूर देख लें, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए। छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान और जो है साइंस का सामान्य ज्ञान भी आपको प्रोवाइड कराया गया है वहाँ पे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले चैनल में अगर पहली बार जुड़े हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन में ऑल जरूर प्रेस कर लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। कुछ क्वेश्चन बहुत सिंपल भी होते हैं आपके एग्जाम में, तो ये सिंपल क्वेश्चन से शुरू करते हैं और कठिन की ओर जाएंगे आगे। तो देखिए पच्चीस परसेंट का साधारण भिन्न रूप क्या होगा, इसका व्याख्या हल करके भी आपको मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, पच्चीस परसेंट का साधारण भिन्न क्या होगा। तो देखिए यहाँ ऑप्शन है, तो सबसे पहले हम देखते हैं पच्चीस परसेंट मतलब हो जाता है पच्चीस बटे सौ, ये याद रखेंगे, पच्चीस बटे सौ परसेंट मतलब क्या होता है सौ। तो परसेंट इस तरह से कोई भी अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको ऐसे ही सॉल्व करना है, ऐसे ही हल करना है। तो सीधा सीधा आप क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूने दस और पाँच शून्य शून्य, तो सात बटे बीस आएगा। यहाँ पे देखिए सात बटे बीस, ये पहला ऑप्शन ही दिख रहा है ए में, तो राइट आंसर सात बटे बीस होगा। तो इस तरह से आप हल कर सकते हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चन होता है, कई क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो बहुत ही सिंपल होते हैं। चलिए यहाँ पे देखते हैं, नौ बटे सोलह को प्रतिशत में बदलने पर प्राप्त होता है या प्राप्त होगा। तो नौ बटे सोलह को कैसे प्रतिशत में बदलेंगे, तो देखिए नौ बटे सोलह, ध्यान रखिएगा नौ बटे सोलह प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करते हैं, हंड्रेड का गुणा करते हैं। तो यहाँ हंड्रेड कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हो जाएगा, क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए चार चौक सोलह कटा लेंगे, चार चौक सोलह, यहाँ हो जाएगा चार दूने आठ, दो बचा है तो चार पाँच छः बीस। तो इस तरह से कितना हो गया, पच्चीस हो गया। अब देखिए पच्चीस में नौ का गुणा करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, दो सौ पच्चीस होगा। ये नौ बचा ऊपर में और ये पच्चीस बचा, ये नौ और पच्चीस का गुणा हो जाएगा तो दो सौ पच्चीस बटे कितना होगा, चार होगा। अब इसको सही बटा में तोड़ने के लिए क्या करेंगे, तो ये सही बटा में तोड़ने के लिए छप्पन, छप्पन सही एक बटा चार होगा। क्यों? क्योंकि देखिए छप्पन में चार का गुणा करेंगे तो कितना होगा, चार छक्के चौबीस की चार, चार पाँच छः बीस, बीस और दो बाईस, तो दो सौ चौबीस होगा। और दो सौ चौबीस में ऊपर में एक है तो इसको जोड़ते हैं तो दो सौ चौबीस और एक दो सौ पच्चीस हो जाएगा और दो सौ पच्चीस बटे चार को ये दिखाएगा, ये सही बटा में। इस तरह से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए इसे प्रैक्टिस करिएगा आप। तो छप्पन सही एक बटे चार बी में राइट आंसर दिख रहा है आपका, छप्पन सही एक बटे चार। ये कैसे आया बिल्कुल समझ में आया होगा। इसको सही बटा में तोड़ दिए इस बटा को, मतलब छप्पन सही एक बटे चार किए, छप्पन में चार का गुणा किए, सीधा सीधा जो नीचे में रहता है उसमें गुणा कर लीजिएगा कोई भी संख्या का, और ऊपर में जो संख्या है इसको जोड़ देंगे तो छप्पन में चार का गुणा करेंगे दो सौ चौबीस होगा, एक जोड़ेंगे दो सौ पच्चीस, तो दो सौ पच्चीस बटे चार को ये दिखाता है। तो इस तरह से आप हल कर सकते हैं आपके एग्जाम सेंटर में। चलिए अगला क्वेश्चन है, यदि तीसरा क्वेश्चन, यदि जो है चीनी के मूल्य में बीस परसेंट वृद्धि की जाए तो एक गृहिणी को इसकी खपत कितने प्रतिशत कम करनी होगी कि इस पर खर्च न बढ़े। तो देखिए इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। एक यदि चीनी के मूल्य में बीस परसेंट वृद्धि की जाती है तो जो गृहिणी है उसकी खपत में कितने प्रतिशत कमी करनी होगी कि इस पर खर्च न बढ़े। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, देखिए खर्च न बढ़े, कमी की कह रहा है तो खपत में कमी करना है। क्या कह रहा है, इसकी खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी है। तो खपत में कमी करने के लिए फार्मूला है आपका आर बटे, ध्यान रखिएगा खपत में कमी करने के लिए आर बटे हो जाएगा यहाँ पे hundred plus R, hundred plus R. अब देखिए गुणा क्या कर देंगे, इस ब्रैकेट में रख लेंगे, गुणा हो जाएगा यहाँ पे हंड्रेड। अब देखिए गुणा कितने का करेंगे, हंड्रेड का करेंगे यहाँ पे। अब देखिए आर कितना दिया है हमको, तो देखिए दर कितनी वृद्धि है, दर पच्चीस प्रतिशत है, तो आर कितना दिया है बीस, तो यहाँ कर लेंगे हम लोग जो है बीस बटे कर लेंगे सौ और आर बीस है तो सीधा जोड़ देते हैं एक सौ बीस हो जाएगा। ये समझ रहे होंगे सौ है, आर कितना है बीस है, तो एक सौ बीस सीधा करते हैं और गुणा कर देते हैं हंड्रेड का। तो अब देखिए अब हमको कटा लेना है यहाँ पे, दो छक्के बारह और दो शून्य शून्य, दो पंचे दस और दो शून्य शून्य। अब देखिए बीस एकम बीस और बीस दिया साठ, अब कितना हो गया पचास बटे तीन परसेंट। कितना आया हमारे पास पचास बटे तीन परसेंट। अब ये दिख रहा है पचास बटे तीन परसेंट हुआ। अब इस पचास बटे तीन परसेंट को सही बटा में तोड़ना है, तो चलिए सही बटा कैसे तोड़ेंगे, सोलह सही दो बटे तीन, क्योंकि सोलह तिया कितना होगा अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास, तो पचास बटे तीन को ये दर्शा रहा मैं बोला कि कोई भी संख्या में इसका गुणा कर दें और गुणा करके ऊपर में जो संख्या को जोड़ेंगे तो पचास आना चाहिए और नीचे तीन, तो सोलह तिया कितना हुआ अड़तालीस, और अड़तालीस में दो को ये जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा पचास और पचास बटे तीन, तो सोलह से ही दो बटे तीन, तो ये वाला जो है बीच में ये देखिए सोलह से ही दो बटे तीन बी जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है और इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। चलिए अगला क्वेश्चन है, चार अनुपात क्वेश्चन मार्क दिया है, इसके जगह में क्या आएगा, फिर समानुपात है पाँच बटे पैंतीस, तो छः अनुपात क्वेश्चन मार्क मतलब हम लोग मान लेते हैं यहाँ पे एक्स, क्या मान लेते हैं एक्स, तो अनुपात मतलब क्या होता है बटा, तो छः बटा एक्स हो जाएगा और समानुपात मतलब होता है बराबर, पाँच अनुपात पैंतीस मतलब हो जाएगा पाँच बटे कितना होगा पैंतीस, ये लिख लीजिए। उसके बाद क्या होगा एक्स, अब देखिए अब ये छः बटे एक्स हुआ, और क्या हो गया छः बटे एक्स और पाँच बटे पैंतीस। तो एक्स बराबर क्या होगा, सीधा सीधा छः गुणा पैंतीस, ये छः जब पक्षांतर होगा तो ऊपर चला जाएगा और छः बटे क्या हो जाएगा पैंतीस, और बटे ये जो पाँच है अपना नीचे में हो जाएगा बटा, तो पाँच एकम पाँच और पाँच सत्ते पैंतीस, तो बराबर छः सत्ते कितना हो जाएगा बयालीस। तो ये देखिए बयालीस सही आंसर है सी में, तो सी यहाँ पे क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप क्या है आप क्वेश्चन का सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों ये समझ में आ गया होगा आपको, क्योंकि इसी तरह से ही करना है। अगर क्वेश्चन मार्क है, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, तो इसमें एक मान लेना है और अनुपात है तो बटा कर लेना, छः बटे एक्स पाँच बटे पैंतीस हो गया। अब क्या करेंगे छः गुणा पैंतीस, क्योंकि ये क्योंकि ये छः जब पक्षांतर होता है तो ऊपर चला जाएगा, छः गुणा पैंतीस हो जाएगा, छः गुणा पैंतीस बटे ये पाँच नीचे कर लेंगे इस तरह से, और सीधा कटा के छः सत्ते बयालीस से क्या हो गया हमारा आंसर आ गया। ट्रिक में तो बहुत सारे ऐसे तरीके होते हैं कि सीधा सीधा आंसर आ जाता है। यहाँ मैं आपको एक एक बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। यहाँ चतुर्थानुपाती क्या होगा, देखिए बारह चौदह और चौबीस का चतुर्थानुपाती। तो देखिए चतुर्थानुपाती मतलब यहाँ पे क्या करेंगे, अनुपात x मानेंगे। चतुर चतुर्थानुपाती मान लीजिए हम क्या मान लेते हैं x, तो सेम वही कहानी होगा, बारह बटे ये अनुपात है, अनुपात मान लीजिए बारह अनुपात चौदह समानुपात चौबीस अनुपात एक्स, तो बारह अनुपात चौदह मतलब बारह बटे क्या हो जाएगा चौदह हो गया। देखिए सॉरी यहाँ पे देखिए हाँ बारह अनुपात चौदह है, तो बारह बटे अब सीधा सीधा कर लेते हैं, बारह बटे चौदह बराबर चौबीस बटे एक्स, ये देखिए चौबीस है, ये ऊपर का चौबीस कर लेंगे तो चौबीस बटे क्या हो गया एक्स हो गया। अब देखिए दोस्तों क्या करेंगे, एक्स बराबर हम करेंगे चौबीस गुणा चौबीस गुणा क्या हो जाएगा चौदह, चौबीस गुणा चौदह। अब देखिए बटा हो जाएगा यहाँ पे बारह, चौबीस गुणा चौदह बटे बारह, तो बारह एकम बारह और बारह दूने चौबीस, तो ये बचा क्या चौदह और दो, तो चौदह और में दो का गुणा करिए, बीच में गुणा है तो चौदह दूने कितना होगा अट्ठाईस, तो राइट आंसर क्या आएगा अट्ठाईस आएगा, बी जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये समझ में आ गया होगा आपको। तो देखिए इसी तरह से आपको सॉल्व करना है, जो भी क्वेश्चन आपको इस तरह से देखने को मिलेंगे आपको सॉल्व करना है। अब चलिए देखते हैं एक और है, सात और अनुपात तेरह के प्रत्येक पद में छोटी से छोटी कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि संख्याएं दो अनुपात तीन में हो जाए। तो देखिए सात अनुपात तेरह में कौन सा जोड़ा जाए, तो सीधा सीधा चलते हैं, एक्स जोड़ेंगे। सात अनुपात तेरह मतलब मैं क्या बताया हूँ आपको, सात बटे तेरह, अनुपात मतलब बटा, तो इसमें क्या जोड़ेंगे, तो सीधा सीधा चलिए सात प्लस एक्स जोड़ दिए, ध्यान रखिएगा, बटा क्या है तेरह, तो तेरह में क्या जोड़ेंगे हम, एक्स जोड़ेंगे, दोनों में क्या जोड़ रहे हैं, एक्स जोड़ रहे हैं, तो सात प्लस एक्स और तेरह प्लस एक्स। तो ये तो समझ में आ गया होगा आपको। बराबर कितना प्राप्त होना चाहिए कह रहे हैं, दो अनुपात तीन के अनुपात में हो, तो दो अनुपात तीन मतलब दो बटा कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो ये तो समझ में आ गया होगा आपको। अब क्या करेंगे, ये तीन का गुणा ये सात एक्स से करेंगे और ये दो का गुणा ये तेरह एक्स से करेंगे, तिर्यक गुणा करेंगे। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे तिर्यक गुणा करेंगे, तीन और यहाँ गुणा कर लीजिए सात प्लस एक्स, सात प्लस क्या हो गया, एक्स हो गया, ये सात है, सात प्लस एक्स और दो जो है दो का गुणा करेंगे तेरह प्लस एक्स। अब देखिए तो अब कैसे करेंगे, ये सात में तीन का गुणा करेंगे, ये वाला सात देखिए ये जो तीन है इसको सात प्लस एक्स से गुणा किए। अब क्या करेंगे हम लोग, सात प्लस एक्स है ऊपर में, तो तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, उसके बाद प्लस क्या हो जाएगा, तीन एक्स हो जाएगा, तीन का गुणा फिर एक्स से करेंगे, फिर इसी तरह से दो का गुणा तेरह से करेंगे तो बराबर कर लीजिए तेरह दूने छब्बीस और ये दो का गुणा एक्स से करेंगे तो प्लस हो जाएगा टू एक्स। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। ये तीन एक्स, अब देखिए ये तीन एक्स है इधर, तो तीन एक्स, अब ये दो एक्स पक्षांतर हो जाएगा इस साइड, तो माइनस क्या हो जाएगा दो एक्स बराबर ये छब्बीस अपने जगह में रहेगा, ये इक्कीस पक्षांतर हो जाएगा इस साइड, तो ये इक्कीस हो जाएगा। तो तीन एक्स में दो एक्स घटेगा मतलब खाली एक्स बचेगा, क्योंकि तीन में दो गया तो एक, एक एक्स लिखते नहीं है। छब्बीस में इक्कीस गया तो कितना बचेगा पाँच। तो यहाँ पे देखिए डी में राइट आंसर आपका दिख रहा है पाँच, तो ये पाँच आपका सही आंसर आ गया। तो इसी तरह से क्वेश्चन को आपको फॉलो करना है, इसी तरह से आपको बनाना है, बहुत ज़्यादा कठिन नहीं होता, इसी लेवल में ही आपका क्वेश्चन पूछा जाता है और ये आपको समझ में ज़रूर आया होगा उम्मीद। किसी वस्तु को सौ रुपये में बेचने से मतलब विक्रय मूल्य कितना हुआ हमारे पे, सौ रुपया। अब देखिए एक व्यक्ति को अगर सौ रुपये में बेचता है तो बीस रुपये का लाभ होता है, इसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? तो लाभ प्रतिशत निकालने के लिए दोस्तों ध्यान रखिएगा, लाभ बटे क्रय मूल्य गुणा सौ होता है, लाभ बटे क्रय मूल्य गुणा सौ। तो सबसे पहले निकालेंगे, चलिए अब क्रय मूल्य कैसे निकालेंगे, यहाँ तो विक्रय मूल्य है, तो विक्रय मूल्य में ये जो लाभ है इसको घटा देंगे। यहाँ पे देखिए सौ और ऋण बीस तो बराबर कितना आ जाएगा अस्सी। ये समझ रहे होंगे। सौ में हम कितना घटा दिए, बीस को। देखिए हमने किसी वस्तु को सौ रुपये में बेचने में बीस परसेंट लाभ होता है, मतलब सौ रुपये में जब बेच रहे हैं तो लाभ कितना हुआ बीस, तो इस सौ में बीस को घटाएंगे तो अस्सी हमारा क्या निकल गया क्रय मूल्य। अब चूंकि लाभ, लाभ परसेंट निकालने के लिए क्या करते हैं, सूत्र है लाभ परसेंट। अब देखिए बोल रहे हैं इसका लाभ प्रतिशत क्या होगा, तो लाभ प्रतिशत का सूत्र है लाभ बटे लाभ बटे क्रय मूल्य और गुणा सौ हो जाएगा। ये सूत्र है, ध्यान रखेंगे। अब देखिए क्रय मूल्य हम कैसे निकाले समझिएगा। विक्रय मूल्य में से जो लाभ हुआ है उसको घटा दिए तो हमारा क्रय मूल्य अस्सी आ गया। अब इसी सूत्र में जमा दीजिए, ये देखिए लाभ कितना है बीस, तो यहाँ लिख लीजिए बीस। अब बटा यहाँ देखिए क्रय मूल्य कितना निकाले हम अस्सी, तो यहाँ लिख लीजिए अस्सी गुणा हो जाएगा सौ। अब देखिए ये जो है यहाँ सीधा सीधा कटा देंगे हम लोग, बीस एकम बीस और बीस चौके अस्सी। यहाँ से देखिए चार एकम चार और चार दूने आठ और चार पंचे बीस, तो सीधा सीधा यहाँ पे पच्चीस परसेंट निकल रहा है। कितना एकदम सिंपल प्रश्न है, देखिए पच्चीस परसेंट सीधा निकल गया। तो यहाँ पे बी हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से लाभ से भी संबंधित आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं एकदम शॉर्ट में बताया हूँ इसको, एक बार फिर से मैं चर्चा कर लूँ। किसी वस्तु को सौ रुपये में बेचने से एक व्यक्ति को बीस रुपये का लाभ होता है, इसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? तो लाभ प्रतिशत निकालने के लिए लाभ बटे क्रय मूल्य गुणा सौ। तो अब क्या करेंगे, क्रय मूल्य कैसे निकालेंगे, विक्रय मूल्य में से लाभ को घटा देंगे। तो ये अस्सी में से सॉरी सौ में से बीस घटाए तो अस्सी रुपये हमारा क्रय मूल्य आया। तो लाभ बीस बटे कितना हो गया हमारा अस्सी और गुणा सौ, ये फार्मूला में ही रख दिए क्योंकि लाभ कितना हुआ था बीस और क्रय मूल्य कितना निकला हमारा अस्सी गुणा सौ, इसमें कटा दिए, डायरेक्ट आंसर आ गया हमारा पच्चीस। तो इसी तरह से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। होम गार्ड एग्जाम को लेकर के लगातार मैं वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ, लगातार प्रैक्टिस सेट जारी हो रहा है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इसे अधिक से अधिक लोगों को शेयर जरूर करें और लोगों को भी इसका फ़ायदा हो, और अच्छा लगे तो लाइक करके हम प्रमोट जरूर करें। तो आप सभी को शुभकामनाओं के साथ जय हिंद। अगला जो है आपका छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान, इंडिया का सामान्य ज्ञान पे।